क्या आपने कभी सोचा है कि किसी मुल्क की एकॉनमी किस तरीके से चलती है किसी भी मुल्क के स्टॉक मार्केट के अफ्स एंड डाउंस गोड्स या सर्विसस के प्राइजस और इंप्लॉयमेंटेशन कैसे मेजर की जाती है आज से हमने अपने देखने वालों की असानी के लि मिलेंगे पॉलिटिकल साइंस, इकनॉमिक्स और डिफरेंट टॉपिक से रिलेटिंग आर्टिकल्स जो आपकी नॉलेज में मजीद इजाफा करेंगे और जो भी वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिलेगी उसके भी आर्टिकल्स आपको अधूरीपढ़ाई.com पर मिलेंगे वेबसाइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो बढ़ते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ, आज के इस वीडियो में हम गहराई से समझने की कोशिश करेंगे, मैक्रेकनॉमिक्स की डेफिनेशन, डिली लाइफ एक्जेंपल्स, मैक्रेकनॉमिक्स क ये एड्वन्टीजिस और डिसएड्वन्टीजिस क्या है, मजीद ये वीडियो हमारी इकनॉमिक्स सीरीज वीडियो में से एक है, अगर आप वो सीरीज देखना चाहते हैं, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तर का मतलब होता है ग्रीक होता है जिसका मतलब होता है प्सक्रिप्शन में में समझेंगे Macro-economics is the branch of economics that deals with the performance, structure and behavior of an economy as whole Rather than the individual parts that make it up Macro-economics में हम किसी भी economy के whole यानि के मुकमल performance देखते हैं ना कि वो किन individuals की वज़ा से final result तक पहुँची है मिसाल के तौर पर जब किसी मुल्क के economy stable होती है तो लोग necessities के साथ साथ luxuries पर भी focus करते हैं और जब किसी मुल्क की economy stable नहीं होती तो लोग सर्फ और सर्फ अपनी basic necessities यानि रोटी, कपड़ा और मकान ही मुकमल कर पाते हैं अब इसके मिसाल हम अपनी आम जिंदगी से लेते हैं जब मेरे financial हालाद अच्छे नहीं होंगे तो मैं अपने लिए 1000 रुपे का lawn का suit लेकर भी गुजारा कर लूँगी लेकिन अगर मेरे financial हालाद stable होंगे तो मैं branded suit की तरफ ही जाऊंगी तो exactly macroeconomist क्या study करते हैं macroeconomist focus करते हैं एक big picture पर जिसमें वो macroeconomics के different variable को analyze करते हैं जैसे के gross domestic product, inflation, unemployment किस तरीके से इन variables की वज़ा से economy पर असर पड़ता है अब बात करते हैं macroeconomics के advantages पर number one macroeconomics हमारी मदद करती है मुल्क की economy की performance देखने में number two macroeconomics policy makers की मदद करती है मुल्क की economy बेतर बनाने में जैसे के अगर मुल्क में inflation या unemployment बढ़ रही है तो policy makers कैसे उसको रोक सकते हैं number three individuals, businesses और government को facilitate करती है market को समझने में जैसे के कौन से चीज मार्कित में लोग ज्यादा खरीद रहे हैं या कम खरीद रहे हैं 100% accurate नहीं होता निसाल के तौर पर पैट्रोल की कीमत अगर हमें stable रखते हुए अपना कोई data तयार करते हैं तो वह हमारे लिए फाइदे मन नहीं है है जो के हमारे लिए फाइदे मन नहीं है नंबर टू डिफिकल्टी इन मेजरिंग एन एक्यूरेटली फोर्कास्टिंग मैक्रेक्नॉमिक्स वैरियेबल्स बहुत मुश्किल से एक data फोर्कास्ट किया जाता है मैक्रेक्नॉमिक्स के वैरियेबल्स लेकर बिसाल के तौर पर जैसे कि हमने पहले पड़ा कि मैक्रेक्नॉमिक्स के वैरियेबल्स में GDP नानी Gross Domestic Product, Inflation और Unemployment शामिल है बिसाल के तोर पर एक मुल्प है उस मुल्क में 100 लोगों की अबादी है लेकिन unemployed low जादा भी हो सकते हैं और कम भी हो सकते हैं यानि जो data forecast हुआ है वो exactly सही नहीं होता उसमें कमी या जाती होती है No.3 Limited ability to account for unexpected events and non-economic factors affecting the economy Macroeconomics में हम सब कुछ calculate नहीं कर पाते जो economy indirectly affect करता है जैसे के अगर मुल्क में कोई natural disaster आ जाता है तो government और consumer दोनों ही उसका शिकार हो सकते हैं जिसका असर market पर पड़ेगा अगर आपका हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like और चैनल को subscribe करें और हमारी website को visit करना ना भूलिएगा अलाफश अलाफश झाल झाल